Hello guys, welcome to Ankit Chaudhary education and आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे ऑल्टरनेटिंग करंट क्लास ट्वेल्थ के पीवाईक्यू। तो चलिए शुरू करते हैं और डिस्कस करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, जहां आपसे बोला हुआ है कि ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज जो है, जिसकी वैल्यू एक एक्सप्रेशन की फॉर्म में आपके पास है, जो है E is equal to E naught sine omega t, right. इसको आपने अप्लाई कर दिया है एक सर्किट के अंदर, जिस सर्किट में एक रजिस्टर होने वाला है और उसको आपने कनेक्ट किया सीरीज में, साथ में एक ब्लैक बॉक्स भी कनेक्ट कर रखा है। हम्म, तो ये मिस्ट्री है, क्या है ब्लैक बॉक्स, राइट। अब बोला गया है कि जो करंट आप प्रोवाइड कर रहे हो सर्किट में वो पाया गया I is equal to I naught sine omega t plus में पाई बाई फोर, ये इसका फेज डिफरेंस है। तो ये सर्किट एक बार ध्यान से देख लीजिए आप, इस सर्किट के अंदर कई चीजें हैं, ये रेजिस्टेंस है, ये वो ब्लैक बॉक्स है, ये आपके पास सोर्स ईएमएफ है और इस तार में दौड़ रहा होगा करंट, राइट, जिसको एक्सप्रेशन की फॉर्म में इन्होंने समझाया है। तो हम समझते हैं पूछा क्या है। सबसे पहले बोला है कि state whether the element in the black box is a capacitor और इंडक्टर। अच्छा, तो बताओ भाई, जो ब्लैक बॉक्स में आपके पास सब्सटेंस है या एलिमेंट है वो है क्या, एक कैपेसिटर या फिर एक इंडक्टर। तो अगर सबसे पहले हम बात करें कि आंसर कैसे निकलेगा, तो देखो आंसर बहुत सिंपल है इसका। जो भी हमारे पास इस बॉक्स के अंदर चीजें मौजूद है उसको हम कहेंगे कैपेसिटर। अब आप कहोगे इतने कॉन्फिडेंस से आप कैसे कह सकते हो कि ये कैपेसिटर होगा, तो आपको ये पाई बाई फोर का फेज डिफरेंस दिख रहा है। ये फेज डिफरेंस किसके बीच में था? ऑब्वियसली ये था वोल्टेज और करंट के बीच में। तो जब कभी भी वोल्टेज और करंट के बीच में phase difference pi by four से होता है तो वो चीज हमेशा कैपेसिटर होती है, ठीक है। यानी कि कैपेसिटर लगाते हो सर्किट में तभी करंट और पोटेंशियल के बीच में phase difference pi by four का होता है। बढ़ते हैं आगे, यहाँ बोला हुआ है कि आपको एक फेजर डायग्राम बनाना है इनके बीच में, यानी कि वोल्टेज और करंट के बीच में। बहुत सिंपल है, यहाँ पे करंट प्लॉट करो, यहाँ पे वोल्टेज प्लॉट करो, बीच में एंगल पाई बाई फोर का प्लॉट कर दो, क्योंकि वही फेज डिफरेंस है। तो ये हमारे पास फेजर डायग्राम निकल के आ गया। आगे बढ़ते हैं, आपसे बोला हुआ था आगे कि भाई इंपेडेंस कैलकुलेट करो इन टर्म्स ऑफ आर। बहुत सिंपल है, इंपेडेंस कैलकुलेट करेंगे, हमें पता है उसका फॉर्मूला ये होता है, मगर उसके लिए हमें इन दोनों की वैल्यूज निकालनी पड़ेगी। तो हम सबसे पहले ना यहाँ से एक चीज पता है हमें कि जो भी हमारे पास tan फाइव होता है, जो हमारे पास फेज डिफरेंस है, वो बराबर होता है V C divided by V R के, ठीक है। अब फाइव की जगह हम क्या पुट करेंगे, पाई बाई फोर। तो यार पाई बाई फोर की वैल्यू होती है वन, तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई होगी, ये दोनों एक बराबर आ जाएंगे, यानी कि यहाँ पे वन पुट करोगे तो यहाँ पे ये आपस में इक्वल हो गए। अब हमें इतना समझ आ गया कि जो हमारे पास एक्स सी है वो किसके इक्वल है, आर के इक्वल है। अब आप पूछोगे आपको कैसे पता एक्स सी जो है वो आर के इक्वल है, तो देखो ऐसा है कि इस सर्किट के अंदर जो इसका रेजिस्टेंस होगा ना, यानी कि जो हमारे पास कैपेसिटर का रेजिस्टेंस होगा वो है एक्स सी, ठीक है, याद रखना इस चीज को। और जो हमारे सर्किट में रेजिस्टेंस हमने लगाया वो है आर, क्योंकि यार ये एक बात बताओ, ये दोनों बराबर हो गए, ठीक है, तो हम कह सकते हैं एक्स सी जो है वो आर के बराबर हो जाएगा, बिल्कुल कह सकते हैं, क्योंकि जब वोल्टेज बराबर है और रेजिस्टेंस बराबर है, देखो इसके अंदर जो वोल्टेज है और इसके अंदर जो वोल्टेज है वो दोनों बराबर है, तो इसके अंदर जो रेजिस्टेंस होगा और इसके अंदर जो रेजिस्टेंस होगा वो भी बराबर होंगे। अब इसका रेजिस्टेंस है हमारे पास एक्स सी और इसका रेजिस्टेंस है आर। चीजें समझ आ रही होगी आपको, गुड। अब इंपेडेंस की बात करते हैं, जैसा मैंने आपको बताया वो होता है जेड, हमेशा बराबर होता है एक्स सी का स्क्वायर प्लस में आर के स्क्वायर के, ठीक है। अब यहाँ पे यार एक बात बताओ मुझे, मैं एक्स सी की जगह वापस आर लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ, तो ये हो जाएगा टू टाइम्स are का स्क्वायर। और उसके बाद अगर आप इसको सॉल्व करना जानते हो तो आपको पता है कि ये हो गया टू टाइम्स are का स्क्वायर, स्क्वायर से ये जो रूट है कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और हमारे पास आंसर निकल के आएगा Z is equal to R under root two, ठीक है। ये सीबीएसई 2017 का क्वेश्चन था, काफी अच्छा क्वेश्चन था। आगे बढ़ते हैं, डिस्कस करते हैं आज का दूसरा क्वेश्चन, जहां आपसे बोला हुआ है कि in a series LCR circuit obtain the conditions under which the impedance of the circuit is minimum. Okay, तो एलसीआर सर्किट के अंदर वैसी कंडीशन ढूंढनी है जब इंपेडेंस जो है वो मिनिमम होगा। सेकंड में बोला हुआ है कि wattless current flows in the circuit. अब आपको उसी एलसीआर सर्किट के अंदर वॉटलेस करंट जो है वो फ्लो करना चाहिए, इसके बारे में भी बताना है। फॉरेन साइड का क्वेश्चन है, 2014 में पूछा गया था। आगे बढ़ते हैं, आंसर डिस्कस करते हैं। तो जो इंपेडेंस है एलसीआर सर्किट में, हम सबको पता है इस तरीके से एक्सप्रेशन होता है उस चीज का, राइट। अब क्योंकि अगर आपको मिनिमम ऑब्टेन करना है तो उसके लिए एक्सएल जो है वो एक्ससी के बराबर होगा। सोच के देखो ना, ये बराबर होंगे यानी कि एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे तो केवल और केवल आर बचेगा, तभी जाके इस सर्किट के अंदर ये चीज मिनिमम होगी। और ये चीज है क्या, इंपेडेंस है, राइट। अब हमें इतना भी पता है कि ओमेगा जो होता है वो होता है वन अपॉन में अंडर रूट एल सी। अच्छा, मैं आपसे पूछूंगा एल और सी क्या है, सभी बच्चे कमेंट में इसका आंसर करेंगे। आगे बढ़ते हैं, ये चीज तो हो गया कि भाई मिनिमम के केस में इन दोनों को बराबर रखना है आपको। अब सेकंड में बोला हुआ है कि वॉटलेस करंट जो है फ्लो करता है सर्किट के अंदर। तो एक बात बताओ, वॉटलेस करंट जो है वो सर्किट में तभी फ्लो कर सकता है जब सर्किट जो है वो किसी भी ओमिक रेजिस्टेंस को कंसीडर नहीं कर रहा अपने अंदर, राइट। सर्किट में कोई ओमिक रेजिस्टेंस नहीं है, क्योंकि यार ओमिक रेजिस्टेंस में प्रॉब्लम क्या होता है कि वो करंट और पोटेंशियल के बीच में एकदम से वैरी करता है लीनियरली, ठीक है। ये बात तो आपने ओम्स लॉ में भी पढ़ा होगा। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, तभी वो वॉटलेस करंट वहां फ्लो करेगा। यानी कि जब सर्किट में रेजिस्टेंस की वैल्यू जीरो होगी तो हम कह सकते हैं कि उस सर्किट में कोई ओमिक रेजिस्टेंस नहीं है, और हम ये भी कह सकते हैं कि वॉटलेस करंट फ्लो कर रहा है। समझ में आ गई बात? ओके, आप इसका ऑल्टरनेट तरीका ये भी आप लिख सकते हो पावर के थ्रू कि भाई पावर का फॉर्मूला होता है वी आई कॉस फाई, ठीक है। अब अगर आप एक बात बताओ, जब आप फाई की वैल्यू 90 डिग्री रखोगे यानी कि पाई बाई टू रखोगे तो पावर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि कॉस 90 क्या होता है, कॉस 90 होता है जीरो, राइट। तो इस तरीके से पूरा जीरो हो जाएगा। और अगर पूरा जीरो हो गया पावर तो भी आप ये कह सकते हो कि हाँ भाई वॉटलेस करंट जो है वो फ्लो कर रहा है। थोड़ा सा वॉटलेस करंट के बारे में भी जान लेते हैं। Wattless current flows when the impedance of the circuit is purely inductive या फिर पूरी तरीके से वो कैपेसिटिव हो, तभी जाके ये वॉटलेस करंट फ्लो करेगा। या फिर इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी कर सकते हो, यानी कि इंडक्टिव का भी और कैपेसिटिव का भी। तो ये भी चीज आपको समझ आ गई होगी। अगले क्वेश्चन में यहां बोला हुआ है कि एक कैपेसिटर है जिसका नाम सी दिया है, आप देख सकते हो इस सर्किट के अंदर, ये रहा आपके पास कैपेसिटर, ठीक है, ओके। इसको आपने ना वेरिएबल रेजिस्टेंस आर और एक बल्ब के साथ कनेक्ट किया है, और ये सभी कनेक्शन भी सीरीज में है, यानी कि ये मेरे पास बल्ब है और ये वेरिएबल रेजिस्टेंस है।
सप्लाई जो दे रहे हो ना आप, एसी मेन का सप्लाई दे रहे हो, ठीक है, डीसी से कोई सप्लाई इसको नहीं मिल रहा। जो बल्ब ग्लो करेगा विथ सम ब्राइटनेस, जाहिर सी बात है भाई सप्लाई मिला है तो बल्ब ग्लो करेगा। आपसे ये पूछा हुआ है कि how will the glow of bulb change, किस हिसाब से बल्ब का ग्लो जो है वो इफेक्ट होगा। अगर आप इस कैपेसिटेंस के बीच में डाइइलेक्ट्रिक प्लेस कर देते हो, सोचो इसके बीच में अगर आपने डाइइलेक्ट्रिक प्लेस कर दिया तो जो बल्ब का ग्लो है वो कैसे इफेक्ट करेगा, समझ गए इस बात को। Okay, keeping resistance R to be the same, और जो रेजिस्टेंस है आर उसको बिल्कुल सेम रखना है, ऐसा नहीं कि डाइइलेक्ट्रिक प्लेस किया तो रेजिस्टेंस को आपने कम ज्यादा किया, नहीं। तो समझते हैं, अगर रिएक्टेंस ऑफ कैपेसिटर की हम बात करें तो डिक्रीज हो जाता है, ठीक है, resulting in increasing the current in the circuit, therefore bulb will glow brighter. Okay, अगर आप यहाँ पे डाइइलेक्ट्रिक प्लेस करोगे ना तो होगा ये कि जो कैपेसिटर है वो जाहिर सी बात है डिक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण कैपेसिटर का रिएक्टेंस डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है, जिसके कारण इंक्रीज करेगा क्या, करंट। अब सोचो यार, इसमें आपने प्लेस किया डाइइलेक्ट्रिक, वो डाइइलेक्ट्रिक आने के बाद करता क्या, इस कैपेसिटर का रिएक्टेंस डिक्रीज कर देता है। अब रिएक्टेंस डिक्रीज हो रहा है मतलब रेजिस्टेंस डिक्रीज हो रहा है, तो बढ़ेगा क्या, करंट। अब करंट बढ़ेगा यहाँ पे तो वो करंट क्या करेगा, इस बल्ब को ग्लो करा देगा। समझ गए इस बात को। नेक्स्ट में बोला हुआ है कि resistance R is increased keeping the same capacitance. Capacitance same है, नहीं बार बार आप इस रेजिस्टेंस को बढ़ाए जा रहे हो। बच्चों वाला आंसर है यार, रेजिस्टेंस बढ़ा दोगे कैपेसिटेंस जाहिर सी बात है यहाँ पे कम हो जाएगा, कब कैपेसिटेंस कम, करंट कम, करंट कम, बल्ब के पास सप्लाई कम, तो ग्लो भी कम करेगा, वो डिमर हो जाएगा, ठीक है। आप इसका यार डिटेल आंसर भी चाहो तो पढ़ सकते हो, यहाँ पे भी वही बात लिखी गई है कि जब डाइइलेक्ट्रिक को इंट्रोड्यूस करते हो तो यहाँ पे बढ़ता क्या है, जाहिर सी बात है यहाँ पे जो पोटेंशियल ड्रॉप है वो अब थोड़ा कम होता है। अब जितना कम होगा पोटेंशियल ड्रॉप ना, उतना ही ज्यादा करंट बढ़ता जाएगा और इससे हमारे बल्ब को ग्लो करने का चांस मिल जाएगा। और सेकंड केस को भी आप यहाँ पे डिटेल में समझ सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो यहाँ पे कोई क्वेश्चन नहीं है, ये एक ऐसी स्लाइड है जहाँ पे दिए गए क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना होता है। तो स्क्रीन पे दिए गए सारे क्वेश्चन को आप वीडियो पॉज करके नोट डाउन कीजिए, एक एक क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए। यस, सारे बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, मुझे इंगेजिंग बच्चे पसंद है और मैं उन बच्चों को अप्रिशिएट करूंगा जिनका आंसर सही होगा। घबराए ना, जिनका आंसर गलत होगा मैं उन सभी बच्चों को सही करूंगा, यानी कि उनके आंसर्स को रेक्टिफाई करूंगा। अगर आपको इस पूरे सेशन का पीडीएफ चाहिए तो आप एक काम कर सकते हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप, जहां पे आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अदरवाइज मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा। तो मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद।